सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Kalyan Jewellers share के बारे में। अब स्टॉक में आज के दिन देखोगे तो डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है और स्टॉक का जो करंट प्राइस चल रहा है अभी वो चल रहा है seven hundred and seven rupees का। तो अब स्टॉक में आगे के लिए क्या टारगेट्स हो सकते हैं वो बता देता हूँ आपको। अभी अगर आप देखोगे तो कल के दिन मैंने आपको बताया था स्टॉक के अंदर कि यहाँ पे ये इस रेंज के अंदर क्लोज कर चुका है और अब काफ़ी और काफ़ी ज़्यादा चांसेस ये लग रहे हैं कि यहाँ पे ये अब इसी रेंज के अंदर थोड़े टाइम ट्रेड करता हुआ दिख सकता है हमें, ठीक है। ये रेंज कौन सी थी? ये रेंज मैंने इसके अंदर ये बॉक्स ड्रॉ करा हुआ था। यहाँ से हमारे लिए अब नियरेस्ट टारगेट डाउन साइड में देखने को मिलेगा सिक्स नाइन्टी वन रुपीज़ का। इसी रेंज के अंदर ये ट्रेड कर सकता है। जब तक ये सिक्स नाइन्टी वन के नीचे नहीं निकलता तब तक ज़्यादा कुछ परेशानी वाली बात नहीं है, बट अगर इसके नीचे क्लोजिंग दे देता है आज के दिन, अगर सिक्स नाइन्टी वन के नीचे आज क्लोजिंग दे देता है तो हमें और डाउन साइड के टारगेट देखने को मिल सकते हैं और फिर हमें जो पहला टारगेट देखने को मिलेगा वो होगा हमारा यहाँ पे सिक्स सिक्सटी टू रुपीज़ का। ये हमें टारगेट देखने को मिल सकता है अगर यहाँ पे क्लोजिंग हो जाती है इस प्राइस के नीचे। अब ये सिक्स नाइन्टी वन के नीचे आज क्लोजिंग होती है या फिर आने वाले कुछ डेज़ में होती है तो वो देखना होगा। वहीं पे अगर ये इस लेवल को सस्टेन कर जाता है, सिक्स नाइन्टी वन रुपीज़ के प्राइस को सस्टेन कर जाता है और इस टाइप इस टाइप की ग्रीन कैंडल्स आपको बनती हुई दिखती है इस एरिया के इस एरिया के अराउंड, तो फिर यहाँ पे हमारे लिए तो फिर हमारे लिए यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है सिक्स नाइन्टी वन के अराउंड। और फिर हमारे लिए जो नियरेस्ट टारगेट पहला निकल के आएगा सेवन ट्वेंटी फोर रुपीज़ का होगा। ये ब्रेक होगा तो उसके बाद हमें और आगे का मूव देखने को मिलेगा। तो ये फिलहाल के लिए अभी इसमें लेवल्स निकल के आ रहे हैं। स्टॉक दोबारा से उसी रेंज के अंदर आ चुका है जिस रेंज के अंदर ये पहले ट्रेड कर रहा था और यहाँ से ब्रेकआउट दिया था, दोबारा उसी रेंज में आ गया। अब यहाँ पे जिस भी साइड यहाँ पे ब्रेकआउट देता है सेवन ट्वेंटी फोर के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो फिर हमारे लिए यहाँ पे अपसाइड की पॉसिबिलिटी बनेगी और अगर सिक्स नाइन्टी वन के नीचे क्लोज कर देता है तो फिर यहाँ पे डाउन साइड का सिनेरियो बन सकता है। सो ये अभी फिलहाल के लिए लेवल्स निकल के आ रहे हैं Kalyan Jewellers share के। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।